Mucormycosis, black fungus भी जिसे हम कहते हैं। हाँ, ये वही ब्लैक फंगस है जो जो कि कोविड में भी देखी जाती है और भाई लाइफ थ्रेटनिंग है ये। तो जो mucormycosis है वो पहले हम जाइगोमाइकोसिस ही कहते थे उसे, अब जाके mucormycosis कहते हैं, क्योंकि जाइगोमाइसिटीज़ एक क्लास थी जो फंजाई की, वही क्लास है। तो जाइगोमाइकोसिस जो है वो दो टाइप्स के होते हैं, म्यूकोरेल्स और एंटोमोप्थेरेल्स। तो भाई हमें म्यूकोरेल्स को ही देखना है क्योंकि ये कराता है mucormycosis. इसके अंदर एसोसिएटेड कौन कौन से होते हैं, राइजोपस होता है, म्यूकोर होता है, एप्सीडिया होता है। और जो mucormycosis में ये होते हैं फंजाई, राइजोपस, म्यूकोर, एप्सीडिया, ये थिक वोल्ड होते हैं, कोइनोसाइटिक हाइफे होते हैं, मल्टी न्यूक्लिएटेड। और सेक्सुअली कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, जाइगोस्पोर्स से। और एसेक्सुअली कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, स्पोरेंजिया और स्पोरेंजियोफोर्स से। तो ये एक डायग्राम है, इसके अंदर देखो ये स्पोरेंजियोफोर है और ये स्पोरेंजियम है, इसके अंदर स्पोर्स है, राइजोइड है, ठीक है। और mucormycosis जो है अपॉर्चुनिस्टिक फंजाई है, तो फिर भाई वीक इम्यून सिस्टम इनका होगा, उनमें ये इफेक्ट होगी, ऑब्वियस सी बात है। और इस वजह से इम्यूनिटी वीक होने की वजह से कोविड पेशेंट्स में ये मैनिफेस्टेशन करती है। और कहाँ कहाँ होती है, सेप्रोफाइट्स है, इस सेप्रोफाइट है तो सोयल, मैन्योर, डिकिंग वेजिटेबल्स में होती है। स्प्रेड कैसे होता है इसका, mode of transmission, inhalation of the spores. Clinical में अब देखते हैं इसका प्राइमरी इन्फेक्शन, तो भाई ये अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक या फिर नोज़ में ही करती है, ठीक है। राइनो सेरिबेलर mucormycosis, इसके अंदर क्या होता है भाई, जो नेज़ल म्यूकोसा से लीजन प्रोड्यूस हुए थे वो साइनस और ब्रेन तक पहुंच जाएंगे। और अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ के अंदर ये कॉमन होती है, कोविड में भी आपने सुना होगा। और फिर आता है भाई पल्मोनरी mucormycosis, न्यूमोनिया की फॉर्म में, प्रोग्रेसिव सीवियर न्यूमोनिया की फॉर्म में ये मैनिफेस्टेशन करती है। Gastro intestinal mucormycosis, malnutrition, uraemia and diarrhoeal diseases करती है। स्किन mucormycosis और डिसेमिनेटेड mucormycosis, ये और जगह पे स्प्रेड हो जाएगी, जैसे स्प्लीन, हार्ट और ब्रेन, स्किन में। तो भाई अगर ब्रेन में ये चली जाती है ना, तो भाई बंदे की जो मोर्टेलिटी रेट होता है ना वो फिफ्टी परसेंट हो जाता है, मरने के चांसेस जो हैं वो फिफ्टी परसेंट रहते हैं। और इसका फिर लैब डायग्नोसिस पे आते हैं। स्पेसिमेन सबसे पहले कलेक्ट करेंगे लीजन से, पस से, स्पूटम से, नेजल डिस्चार्ज से। फिर उसका डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी में देखेंगे के ओ एच वेट माउंट में, तो भाई वहाँ पे नॉन सेप्टेट हाइफे दिखेंगे। और एच एन ई स्टेनिंग में हम हाइफे और अच्छे से देख पाएंगे।
फिर कल्चर करेंगे S D A with cyclohexidine at twenty five और thirty to thirty degree Celsius. Lactophenol cotton blue preparation में हमें ब्रांच्ड स्पोरेंजियोफोर दिखेंगे और जो राइजोइड है वो दिखेगा। तो राइजोइड जो है वो म्यूकोर में एब्सेंट होता है और राइजोपस और थर्मिया में प्रेजेंट होता है, तो ये हमें डिफ्रेंशिएट करने में हेल्प करता है। और सेरोलॉजिकल फाइंडिंग्स में बायोमार्कर होता है बीटा ग्लूकन। और इसका ट्रीटमेंट फिर एम्फोटेरिसिन बी। और बस इतना ही है। Mucormycosis पता होना चाहिए, आ सकता है क्योंकि अभी कोविड हुआ था तो तो ज़्यादा चांसेस हैं इसके आने के। ओके।